गुड मॉर्निंग। तो हम सभी प्रोज सेक्शन में हैं, इंडियन कल्चर एंड सिविलाइजेशन या INDIAN CIVILIZATION AND CULTURE, भारतीय सभ्यता और संस्कृति या भारतीय संस्कृति एवं सभ्यता। तो भारतीय सभ्यता एवं संस्कृति, INDIAN CIVILIZATION AND CULTURE को हम लोग लिए थे डे वन में, जो हमने महात्मा गांधी के बारे में भी बताया था, स्पीच दिया था हिंदी इंग्लिश में। साथ ही महात्मा गांधी के इस निबंध को भी हमने बताया था कि इसमें उनका क्या मंतव्य है। आज सेकेंड डे में हम लोग हैं, INDIAN CIVILIZATION CULTURE के सेकेंड डे में हम लोग लेने जा रहे हैं कुछ क्वेश्चंस आंसर को, ताकि शॉर्ट क्वेश्चंस भी दिक्कत ना हो। समरी का लाइन भी हम समझा देते हैं और एक्सप्लेनेशंस भी कुछ बता देते हैं। प्रोज सेक्शन है, थोड़े लंबे होंगे, घबराना नहीं है, आराम आराम से सबको चबाना है, समाप्त करना है, फिर छट करके गैस में कम हो जाएंगे, लेकिन पढ़ना सबको है। आइए हम लोग डे टू में हैं। पहले summary. INDIAN CIVILIZATION CULTURE has been written by Mahatma Gandhi. Indian सभ्यता और संस्कृति यानी सिविलाइजेशन कल्चर को महात्मा गांधी के द्वारा लिखी गई है। इन दिस एसे, इस निबंध में ही डिस्क्राइब्ड, उन्होंने वर्णन किया the importance of INDIAN CIVILIZATION, भारतीय सभ्यता के महत्व के बारे में, महत्व का वर्णन किया। ही सेज that, वे कहते हैं कि INDIAN CIVILIZATION has kept its basic character very safe till now, कि भारतीय सभ्यता ने अभी तक अपने मौलिक चरित्र को बहुत सुरक्षित रखा है। इट इज यूनिक, यह अद्वितीय है, and it can not be beaten in the world, और दुनिया में इसे पछाड़ा नहीं जा सकता, पीटा नहीं जा सकता। Rome, Greece, China and many other countries left their own ancient civilization and accepted Western civilization. हम जानते हैं कि रोम हो, ग्रीस हो, चाइना हो या बहुत सारे दूसरे देश ऐसे हैं जो अपने पुराने यानी प्राचीन सभ्यता को छोड़ रखा है और नए यानी पश्चिमी सभ्यता को अपना लिया है, अपना रखा है। The people of those countries believe in materialism, उन देशों के लोग भौतिकवाद में विश्वास करते हैं। बट INDIAN CIVILIZATION, लेकिन भारतीय सभ्यता जो है did not change, और बदली नहीं। It has kept its ancient civilization, इसने अपने प्राचीन सभ्यता को कायम रखा है।
It is really said that, यह वास्तव में कहा जाता है कि our mind is a restless bird, कि हमारा मन एक अशांत पक्षी होता है। The more it gets, जितना ज़्यादा इसको मिलता है, the more it wants, उतना ज़्यादा वो चाहता है। एंड स्टिल रिमेन्स अनसेटिस्फाइड, और फिर भी असंतुष्ट ही रहता है। मन तो एक बेचैन पक्षी होता है ना, जितना देते जाओ, जितना नाम काम पैसे वजूद मिलते जाए, उतना और चाहेगा वो। We have many desires, हम लोग की बहुत सारी इच्छाएं हैं, but we must control of our mind, लेकिन हम लोग को अपने मन पर में जरूर कंट्रोल, नियंत्रण रखना चाहिए, एंड डिजायर्स, और इच्छाओं पर भी। Our ancestors did not want to live in cities, हमारे पूर्वज लोग सिटीज में, महानगरों में, शहरों में रहना पसंद नहीं करते थे। They set a limit to our indulge indulgence, हमारी संलिप्तता को एक लिमिट को सेट रखा, सीमा से बांध दिया कि हमें कितनी संलिप्त रहना है सुख सागर में, कितने चीज़ में हमको समाहित रहना है, नहीं रहना है, सबको लिमिट बनाया। They were satisfied with the small villages, वे लोग जो थे छोटे छोटे गांव से ही संतुष्ट रहते थे। एंड अकॉर्डिंग टू देम, उनके अनुसार cities are full of corruption, ये महानगर राज जो होते हैं वह करप्शन से भरा होता है, ठीक ना। आगे आइए, गैंग्स ऑफ रॉबर्स, डाकुओं से भरा रहता है, थीव्स चोरों से भरा रहता है, प्रोस्टिट्यूशन वेश्यावृत्तियों से भरी रहती है, एंड एंटी सोशल एलिमेंट्स और असामाजिक तत्व से। करप्शन इस भ्रष्टाचार, अपराध, क्राइम, इन सब से भरा हुआ रहता है आपका कौन सी महानगर। जितने बड़े शहर में जाओ, जितने महानगर में जाओ, ये सब असामाजिक तत्व जरूर मिलेंगे। वेश्यावृत्ति का अड्डा मिलेगा, चोरों का अड्डा मिलेगा, डाकुओं का अड्डा मिलेगा, यानी सुरक्षित नहीं है। इसलिए हमारे पूर्वज नहीं जाना चाहते थे, नहीं रहना चाहते थे। So people can not be happy there, इनके अनुसार कि लोग वहां खुश नहीं रह सकते। The common people lived independently, ये साधारण लोग जो होते थे, आम आदमी जो होते थे, वे बड़ी स्वतंत्रता से पहले जीते थे, स्वतंत्र भाव में। अभी भी गांव घर में कुछ सभ्यता बची हुई है, आप जाकर देखिए गांव का लाइफ और शहर का लाइफ अंतर होगा। And followed their agricultural occupation, और अपने कृषि संबंधी पेशा को फॉलो करते थे, अपनाते थे, ठीक ना। They enjoy true home rule, और ट्रू होम रूल जो होता था वास्तव में उसको एंजॉय करते थे, आनंद लेते थे। It means अपने घर पर रहना, अपने नियम कायदे को मानना, ज़्यादा वकील और कचहरी का चक्कर नहीं काटना, अपने लोगों में बैठ करके किसी चीज़ का समाधान कर लेना, ये ट्रू होम रूल था। आगे, the Indians believe in God, भारतीय लोग ईश्वर में विश्वास रखते हैं, सोल आत्मा में विश्वास रखते हैं, रिलीजन धर्म में विश्वास रखते हैं, प्योरिटी शुद्धता में विश्वास रखते हैं।
रेस्ट्रिक्शंस प्रतिबंध में, plain living and high thinking, सादा जीवन उच्च विचार में विश्वास करते हैं। But the people of western countries, लेकिन पश्चिम देश के लोग जो होते हैं, बिलीव इन मेटलिज्म, भौतिकवाद में विश्वास रखते हैं। अट्रैक्शन, आकर्षण में, या आकर्षित होता है या करता है, आकर्षण में विश्वास रखता है। ह्यूमन डिजायर्स, मानवीय इच्छा, उन लोग को होता है जो अपनी इच्छा को पूरा कर लें, यही हमारा कल्चर है, यही हमारा सिविलाइजेशन है। लग्जरियस लाइफ, विलासी जीवन, सुख भोग, डिस्कवरीज ऑफ मॉडर्न थिंग्स, आधुनिक चीज़ों का खोज, इन सब पर में वेस्टर्न कल्चर वाले लोग विश्वास करते हैं, वेस्टर्न सिविलाइजेशन वाले लोग विश्वास करते हैं। At last he says that, अंत में कहते हैं, our civilization culture it is depend on restricting wants, प्रतिबंधित चाहत पर में हमारी सिविलाइजेशन निर्भर करती है, डिपेंड करती है। यानी आपका मन हो रहा है पर तो प्रतिबंध लगा करके रखेंगे, लगाम रखा कर लगा करके रखेंगे। इंडियन सभ्यता तो यही है, इंडियन की पहचान तो यही है। आगे एंड सेल्फ कंट्रोल, और आत्मनियंत्रण पर भी हमारा सभ्यता टिका हुआ है। But western civilization depends on, लेकिन पश्चिमी सभ्यता डिपेंड करती है, निर्भर करती है ह्यूमन वांट्स, मानवीय चाहत पर, कि मन की चाहत को पूरा कर लो। भोगी होता है वो लोग, हम लोग संयमी होते हैं। आगे we should not believe in only happiness, हम लोग को सिर्फ खुशी में, जो आनंद में, एंड नैरो थिंकिंग, संकुचित विचार में ही विश्वास नहीं करना चाहिए। Gandhi ji says that, Gandhi ji कहते हैं physical rest is also necessary, शारीरिक आराम भी जरूरी है, शारीरिक सुख भी जरूरी है, शारीरिक आराम भी जरूरी है, but it should be limit, लेकिन लिमिट में होना चाहिए। इन उसके पीछे पागल बने हुए हैं, पश्चिमी सभ्यता वाले लिमिट नहीं खोजते, मोर और मोर की चाहत होती है, यही अंतर है। आइए हम किताब के लाइन्स को जब पढ़ाएंगे तो और बड़ी बड़ी बातें होंगी और मुख्य लाइन होंगे, लेकिन ये समरी है, पांच नंबर के समरी होते हैं ना, लिमिट कर दिया गया है। आइए, what is the main difference between Indian civilization and modern civilization? भारतीय सभ्यता आधुनिक सभ्यता में अंतर क्या है? Indian civilization kept its basic character very safe, भारतीय सभ्यता ने अपने मौलिक चरित्र को बहुत सुरक्षित रखा है। And it depends on God, वह ईश्वर पर में, शौल आत्मा पर में, प्योरिटी शुद्धता पर में, रिस्ट्रिक्शन वांट्स, प्रतिबंधित चाहत पर में, एंड सेल्फ कंट्रोल, आत्मनियंत्रण पर में डिपेंड करता है। But western civilization is godless, ईश्वर विहीन है, वो ईश्वर को मानता नहीं है, है ना। And it is based on materialism, भौतिकवाद पर निर्भर करता है। लग्जरियस लाइफ, विलासी जीवन पर निर्भर करता है, है ना। ह्यूमन वांट्स, मानवीय चाहत पर में, मानवीय इच्छा पर में, इन्वेंशंस एंड डिस्कवरीज, खोज और आविष्कार पर में। उनके जीवन बस फास्ट फास्ट है, कितना खोज लो सुख के साधन, कितना जी लो आराम से, कितना भोग लो, उस पर डिपेंड करता है। आइए, Why is Mahatma Gandhi यही thankful to MODERN CIVILIZATION? MODERN CIVILIZATION के प्रति वो थैंकफुल क्यों है, कृतज्ञ क्यों है? क्योंकि कुछ तो सीखे हैं ना, तो सीखे किसी से भी तो कृतज्ञता तो लेना पड़ेगा। तो he is thankful to MODERN CIVILIZATION, MODERN CIVILIZATION के प्रति थैंकफुल हैं because he has learned many things from western literature. Western literature से बहुत चीज़ सीखे हैं, साहित्य से। And he accepts that he is no hater of the west. कि वो कहते हैं कि हम वेस्ट के हेटर नहीं हैं, घृणा करने वाले नहीं हैं, परंतु उसमें अच्छाई ढूंढते हैं, बुराई छोड़ते हैं। हम इंडियंस संयमी होते हैं, वो लोग संयमी नहीं होते हैं। कुछ मामले को छोड़ करके उनके लिटरेचर से सीखे हैं, हेटर नहीं है, परंतु अपनी सभ्यता को ऊंचे दर्जा का मानते हैं। आइए, Why does, why does Gandhi ji say that mind is a restless bird? Gandhi ji क्यों कहते हैं मन एक बेचैन पक्षी होता है, अशांत पक्षी होता है? आप जानते हैं माइंड एक अशांत पक्षी होता है। Our mind is a restless bird because the more it gets the more it wants, still remains unsatisfied. जितना ज़्यादा इसको मिलता है उतने चाहत रखता है और असंतुष्ट रखता है, रहता है। इसलिए गांधी जी ने कहा यह रेस्टलेस पक्षी होता है। अकॉर्डिंग टू गांधी जी, गांधी जी के अनुसार the mind is restless bird, मन एक बेचैन पक्षी, अशांत पक्षी होता है। Because the more it gets the more it wants and still remains unsatisfied. जितना ज़्यादा इसको मिलता है उतना ज़्यादा और चाहता है, फिर भी असंतुष्ट रहता है। मैन हैज मैनी डिजायर्स, मनुष्य की बहुत सारी इच्छाएँ हैं। सो ही सजेस्ट्स दैट, इसलिए सलाह देते हैं, एडवाइजेज that, advice देते हैं क्या कि everybody should control over his mind and desires, कि प्रत्येक आदमी को अपने मन पर में और इच्छा पर में लगाम लगाना चाहिए, नियंत्रण रखना चाहिए, क्योंकि मन तो भागता है, कहाँ तक इसको भागने दोगे, लगाम लगाओ। आगे, how did our ancestors view, view large cities, large cities के बारे में क्या व्यू हमारे एंसेस्टर्स देते हैं, या why were they satisfied with small villages, वह छोटे छोटे गांव से संतुष्ट क्यों रहते थे। आवर एंसेस्टर्स व्यू that, हमारे एंसेस्टर यह विचार देते थे कि cities are snares and useless encumbrance, ये सिटी जो होते हैं वे फंदे होते हैं और बेकार के बाधाएं होते हैं। Full of gangs of thieves, robbers, prostitutions etc, यह चोरों से, डाकुओं से, वेश्यावृत्तियों से भरा रहता है। सब people can't be happy there, लोग वहाँ खुश नहीं रह सकते बबुआ, है ना। They were satisfied with their small villages, वह अपने अपने छोटे गांवों से संतुष्ट रहते थे, है ना। Because they believed in limits, क्योंकि लिमिट्स में उनको विश्वास था, और जो सीमा में अपने आप को बांध कर रखेगा वो जल्दी करप्शन का शिकार नहीं होगा।
जो भी करप्टेड होते हैं वो अपने आप को ज़्यादा सोच लेता है, ज़्यादा चाहत रखता है, इसलिए शॉर्टकट वे लेता है और गलत मार्गों पर उतर जाता है जल्दी और ज़्यादा चाहने के चक्कर में, है ना। How did our ancestors enjoy true home rule? True home rule का कैसे एंजॉय करते थे हमारे पूर्वज लोग? Our ancestors were satisfied with what they had. हमारे पूर्वज लोग संतुष्ट रहते थे, चाहे जो ही उनके पास होता था उसी से, है ना। They followed their occupation, वह अपने पेशाओं को फॉलो करते थे। But they dislike courts and law lawyers, है ना। वे कोर्ट्स को, कचहरी को और वकील को नहीं चाहते थे। वो नहीं चाहते थे हमारे पंचायती में बैठे, वो नहीं चाहते थे कोर्ट कचहरी का चक्कर मारे, हम लोग मिलकर सुलझा लेंगे, अपने एक लिमिट को कायम रखते थे। आगे, they didn't like these things, वे ये नहीं चाहते थे फॉर एनी डिस्प्यूट, किसी मामले के लिए। They always believed in peaceful life, हमेशा शांतपूर्ण जीवन पसंद करते थे। So they like and enjoy true home rule, इसलिए ट्रू होम रूल को ही लाइक करते थे और उसी का आनंद लेते थे, उसी का मजा लेते थे, उसी में उसको विश्वास होता था। आइए, what does the author prefer to materialism? Materialism से ज़्यादा प्रेफर किस चीज को किया है? The author prefers the development of moral beings, moral beings को ज़्यादा प्रेफर किया है ना, रेस्ट्रिक्टिंग वांट्स को, प्रतिबंधित चाहत को, एंड सेटिस्फैक्शन, संतुष्टि को। अरे संतुष्टि है थोड़ा कम में भी जी लोगे, रह लोगे, और संतुष्टि नहीं है तो ज़्यादा में भी संतुष्टि नहीं मिलेगी, क्योंकि जितना मिलेगा उतना चाहत बढ़ेगा, है ना। With a great belief in God to materialism, और एक बड़े विश्वास के साथ ईश्वर से ज़्यादा मेटलिज्म, नैतिकतावाद, है ना, भौतिकवाद होगा, नैतिकवाद नहीं, है ना, नैतिकवाद नहीं, इसको आप मेटलिज्म भौतिकवाद करते हैं। एक मिनट, भौतिकवाद। He is against the blind imitation of Western civilization. वही जो हैं विरुद्ध हैं किसके, कि वेस्टर्न सिविलाइजेशन के एकदम ब्लाइंड नकल कर लो, पूरे अंधा होकर के लोग भागल जा रहा है वेस्टर्न के बाद पीछे, इस चीज से इनको लिमिटेशन था, इस चीज से परहेज था। और what does our ancestor, our civilization depend on? हमारी सिविलाइजेशन कौन सी पर डिपेंड है भाई? Our civilization depends on restricting wants, प्रतिबंधित चाहत पर में, एंड सेल्फ डेनियल या सेल्फ कंट्रोल पर में, आत्मनियंत्रण पर में। जब तक अपने आप को नियंत्रण में रखे हो तब तक नहीं होगा, और जब ये थोड़ा बहक गए चाहत ज़्यादा रख लिए तो कदम गड़बड़ की ओर जाएगा ही। आगे, what according to the author is modern civilization? Modern author is modern civilization, modern civilization author के अनुसार क्या है? अकॉर्डिंग टू ऑथर, लेखक के अनुसार, modern civilization is the worship of the material, भौतिकवाद की पूजा है। हम सुख की पूजा करते हैं, चाहत की पूजा करते हैं, मटेरियल की पूजा करते हैं, ठीक ना। It is the worship of the brute in us, ये हमारे अंदर जो पशु है उसकी पूजा है। हमारे अंदर जो शैतान बैठा हुआ है उसकी चाहत को पूरा करने के लिए हम लोग कोशिश करते हैं। यही तो है, है ना। क्या हमारा ऑथर MODERN CIVILIZATION के बारे में यही कहता है, it depends on human wants, क्योंकि मानवीय चाहत पर है कि हमारा तुम्हारा इच्छा हो गया कुछ गड़बड़ कर लो। ये क्या है, चाहत है ना, प्रतिबंध लगा दिया तो इंडियन हो गया। आगे आओ, लग्जरियस एंड लग्जरीज, विलासता संबंधी चीज़ें, इन्वेंशंस एंड डिस्कवरीज, खोज और आविष्कार के पीछे। It means that it is based on triumph of material civilization, material civilization at every step. इसका मतलब है कि यह आधारित है एक विजय पर में of material civilization at every step, प्रत्येक कदम पर में भौतिकवाद सभ्यता का, ठीक ना, विजय। अब एक्सप्लेनेशन है, civilization is that mode of conduct which points out to man the path of duty. तो आप लिखोगे these lines have been taken from Indian civilization and culture, ये पंक्ति ली गई है INDIAN CIVILIZATION AND CULTURE से। रिटन बाय महात्मा गांधी, जिसको महात्मा गांधी के द्वारा लिखी गई। Here he wants to say that, यहाँ पर कहना चाहते हैं कि civilization is that mode of conduct, कि सभ्यता वैसी आचरण की पद्धति है, वैसे आचरण की पद्धति है, which points out to man the path of duty, जो मनुष्य को कर्तव्य का रास्ता को दर्शाता है। सो इसलिए everybody should believe in his duty, प्रत्येक को अपने फर्ज में विश्वास रखना चाहिए, कर्म में विश्वास रखना चाहिए। He should always think for his performance, हमेशा अपने प्रदर्शन के लिए सोचना चाहिए। बट विद गुड कंडक्ट, लेकिन अच्छे आचरण के साथ। अकॉर्डिंग टू गांधी जी, गांधी जी के अनुसार Gujarati equivalent for civilization means good conduct. Gujarati में भी सभ्यता का समान अर्थ है अच्छा आचरण, अच्छा आचरण ही कहलाता है सभ्यता गुजराती में। आगे, our ancestors did not like cities and they set limit. हमारे पूर्वज लोग एक जो हैं सिटीज को पसंद नहीं करते थे, अपने लिमिट कायम किए थे। तो ये भी पंक्ति कहाँ से लिया गया? दो लाइन हो या दो सदी को दीज लिखोगे, एक लाइन होगा तो दिस लिख दोगे, ठीक ना। डॉट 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 है, हाँ, डॉट डॉट डॉट, अरे एक दो लाइन ज़्यादा हो उससे कोई मत डॉट डॉट डॉट, आप समझिएगा। These lines have been taken from, ये पंक्तियां ली गई हैं कहाँ से बाबू? INDIAN CIVILIZATION CULTURE से, रिटन बाय महात्मा गांधी, जिसको महात्मा गांधी के द्वारा लिखी गई है। Here Gandhi ji says that, यहाँ गांधी जी कहते हैं कि our ancestor did not want to go to cities, हमारे एंसेस्टर सिटीज नहीं जाना चाहते थे, है ना, because they thought that, वो सोचते थे कि cities are the centre of robbers, thieves, anti social anti social elements, persecution etc, चोर डाकुओं का अड्डा, असामाजिक तत्वों का अड्डा और वेश्यावृत्तियों का अड्डा होता है। So people can't be happy there, इससे लोग वहाँ खुश नहीं रह सकते। They were satisfied with their small villages, वे अपने अपने छोटे छोटे गाँवों से संतुष्ट रहते थे। They set a limit, वे अपना लिमिट कायम किए थे, सीमा में बंधे हुए थे टू our indulgence, यानी हम लोग के लिए भी संलिप्तता का एक लिमिट बांध दिए थे कि इतने सीमा तक संलिप्त रहो, इतने सीमा तक सुख ठीक है, नहीं तो ज़्यादा सुख भी दुख का कारण बनता है। We notice that the mind is a restless bird. The more it gets, the more it wants and still remains unsatisfied. ये भी लाइन कहाँ से निकाली गई है? These lines have been taken from INDIAN CIVILIZATION CULTURE, written by Mahatma Gandhi. Now, here Gandhi ji says that, यहाँ गांधी जी कहते हैं, we have many desires, हम लोग की बहुत सारी desires and wishes, इच्छाएं हैं, कामनाएं हैं। We want more and more, हम लोग अधिक से अधिक चाहते हैं। He says that our mind is a restless bird, वे कहते हैं हमारा मन एक अशांत पक्षी होता है। The more it gets, the more it wants and still remains unsatisfied. जितना ज़्यादा इसको मिलता है उतने ज़्यादा चाहता है और फिर भी असंतुष्ट ही रहता है। So we must try to control our mind and desires. हम लोग कंट्रोल करना चाहिए अपने मन को और अपनी इच्छाओं को। We should be satisfied with what we have. हम लोग का संतुष्ट रहना चाहिए। हाँ, व्हाट का मतलब जो हमारे पास होता है उसे संतुष्ट रहना चाहिए। ओनली then, तभी वी कैन बी कंट्रोल्ड, हम लोग संतुष्ट रह सकते हैं। And can't do anything against our conduct, और अपने आचरण के विरुद्ध कुछ नहीं कर सकते। I believe that the civilization of India dot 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 not to be beaten. हमारा विश्वास है कि इंडिया का सिविलाइजेशन बीटन इन पछाड़ा नहीं जा सकता, पीटा नहीं जा सकता। These lines have been taken from, इन पंक्तियों को ली गई है INDIAN CIVILIZATION CULTURE, written by Mahatma Gandhi. ये फ्रेम तो रट लेंगे, एक ही चैप्टर का चल रहा है, ठीक है ना। Here he expresses his views on INDIAN CIVILIZATION. यहाँ पर अपने व्यूज विचार को प्रकट किए है, कौन सी पर में? भारतीय सभ्यता पर, ठीक ना। He says that, वे कहते हैं कि INDIAN CIVILIZATION kept its basic character very safe, कि भारतीय सभ्यता ने अपने मौलिक चरित्र को बहुत सुरक्षित रखा है।
ठीक ना? And it can not be beaten in the world, और दुनिया में इसे पछाड़ा नहीं जा सकता। ही से that, वे कहते हैं कि many other countries accepted western civilization, कि बहुत सारे ऐसे देश हैं जो वेस्टर्न सिविलाइजेशन को फॉलो कर लिया है, पश्चिमी सभ्यता को फॉलो कर लिया है, अपना लिया है, which depends on materialism, जो भौतिकवाद पर निर्भर करता है। बट INDIAN CIVILIZATION, लेकिन भारतीय सभ्यता कंटिन्यूड इट्स एंशिएंट थिंग्स, अपने प्राचीन चीज़ों को कायम रखा है, कंटिन्यू रखा है, which were liked by our ancestors, जो हमारे पूर्वजों के द्वारा भी पसंद किए जाते थे। INDIAN CIVILIZATION unique, INDIAN CIVILIZATION unique है, अजूबा है, अद्वितीय है, बेजोड़ है, मैचलेस है। And it depends on restricting wants, और ये प्रतिबंधित चाहत पर में एंड सेल्फ कंट्रोल, आत्मनियंत्रण पर में निर्भर करता है। तो जो चीज़ आत्मनियंत्रण पर निर्भर करता है, जो चीज़ अपने आप पर में नियंत्रण पर निर्भर करता है, और हमारे प्रतिबंधित चाहत यानी मन हो तो भी लगाम लगा लो, रोक लो, कभी गड़बड़ नहीं होने दे सकता है। इसलिए इंडियन सही में वाकई में वेस्टर्न सिविलाइजेशन से कहीं ऊपर है। भले ही हम लोग भौतिकवाद में सुख की खोज में भागे जा रहे हैं, लेकिन हमारे पूर्वज लोग ऐसे नहीं थे। याद रखिए, हमें यूट्यूब को देखते रहना है, लाइक शेयर और सब्सक्राइब भी करते रहना है। Don't take chances, study with the best. Thank you, bye bye, see you. अंग्रेजी सब पढ़े सब बढ़े।